जय श्री राम। दोस्तों, आजकल मेरे सामने ऐसी बहुत सारी वीडियोस यूट्यूब पे आ रही हैं कि Copy Paste करके चैनल बनाइए और चैनल बना के आप महीने के लाखों से ज़्यादा रुपए कमाइए। आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरे इन डेप्थ जाके समझाने वाला हूँ। देखिए, मैं 2017 से यूट्यूब पे हूँ, मेरे चार चैनल मोनेटाइज हैं और मुझको पता है कैसे चैनल आपको बनाने चाहिए, कैसा चैनल नहीं बनाना चाहिए। एक बार इस वीडियो को ध्यान से आप देखिएगा। देखिए, होता क्या है ना यूट्यूब पे कि जितने भी क्रिएटर्स हैं, मान के चलिए चाहे मैं हूँ चाहे कोई और है जो वीडियो बना के आपको बता रहा है कि ऐसे ऐसे काम कीजिए पैसे कमाइए, तो जो वीडियो बना रहा है, मतलब जैसे मैं वीडियो बना रहा हूँ तो मेरा एम क्या है, जाहिर सी बात है मेरा एम है कि मैं आपकी हेल्प करूं, लेकिन कहीं ना कहीं एक एम मेरा ये भी है कि मुझको वीडियो तो बनाना है, पैसे कमाना, पैसे कमाना मेरा एम है। तो पैसे कमाने के लिए मैं अलग अलग टॉपिक्स पे वीडियोस बनाऊँगा और बना के बेवकूफ़ भी बनाऊँगा, है ना, क्योंकि मेरे को पैसे निकालना है, मेरे को आपसे मतलब नहीं, क्योंकि मैं आपको जानता नहीं भाई, मेरे को अपने घर की जीविका चलानी है। सामने वाले को मैं चाकू मार दूं, आजकल यही हो रहा है, सामने वाले को मैं चाकू मार दूं उसको क्या, मेरे को क्या फ़र्क पड़ता है। तो आजकल यूट्यूब पे यही हो रहा है, आपको समझना है ये बात। देखिए यूट्यूब पे क्या है ना, मैं तो यही बोलूँगा Copy Paste अब नहीं बच सकते आप, है ना। दूसरे का वीडियो अगर अपलोड करोगे तो फंस जाओगे, बिल्कुल फंसोगे। दूसरे का वीडियो क्यों अपलोड करना है यार, आज 2022 लग गया है अभी, और 2022 में आप अपना कंटेंट अपलोड करो ना यूट्यूब पे। भाई सारे चैनल्स अब फेस दिखा रहे हैं अपना, और ऐसे में आप मुझको कमेंट करके कई बार पूछते हो कि सर म्यूज़िक लगा के सिर्फ वीडियो बना दें क्या, sir speech word to speech कर दें क्या। भाई इससे अच्छा आओ ही मत भाई, जब तुमको चेहरा ही नहीं दिखाना है, अपनी आवाज़ ही नहीं डालना है, तो फिर आ क्यों रहे हो, क्यों एहसान कर रहे हो यार। अगर आना है तो फिर चेहरा दिखाओ, आवाज़ दिखाओ। बाकी दूसरे ऐसे वीडियोस देख के उससे इन्फ्लुएंस मत हो जाओ कि यार आ, हमको तो चेहरा भी नहीं दिखाना पड़ेगा और किसी को पता ही नहीं चलेगा, गंदी वीडियो बना देंगे चाहे अच्छी वीडियोस बना देंगे और बहुत सारे पैसे कमाएंगे। यूट्यूबर्स आपको बेवकूफ़ बना रहे हैं, आपको बेवकूफ़ नहीं बनना है यार। अभी देखो मैं बता रहा हूँ आपको, अभी यूट्यूब का ऐसा सीन हुआ है ना, आप बहुत अच्छी वीडियो बना लोगे, मान लो मान लो आप बहुत अच्छी वीडियो बना लोगे, मुझको पता है बना लोगे, लेकिन ना ऐसा है कि व्यूज़ नहीं भी आ सकते हैं। किस्मत का ही गेम हुआ है भाई यूट्यूब पे कि देखो आज की डेट में आप कुछ भी सर्च करोगे ना यूट्यूब पे, आपको हर चीज़ मिल जाएगा। एकदम यूनिक अगर कंटेंट रहा आपका तो वो तो चलेगा, पक्का चलेगा। लेकिन मैक्सिमम केसेस में 99.9% मैं देख रहा हूँ यूनिक कंटेंट नहीं आ रहा है, कॉपी ही हो रहा है सबका। तो ऐसे में अगर आप Copy Paste करके फिर से चैनल बनाओगे तो दोस्त मुश्किल होगा ग्रो होने में, पता आपको। और उसमें उसमें क्या मेहनत भी ज़्यादा लगेगी। आज चैनल ग्रो नहीं हो रहा है जल्दी, तो आज आपको ऐसा चैनल खोलना चाहिए ना जिस पे मेहनत कम हो, है ना, मेहनत कम हो और आगे चल के हो सकता है आप और भी मल्टीपल चैनल्स पे काम कर सको। Copy Paste वाला आप चैनल खोलोगे, मान लो मैं बता रहा हूँ, उसमें आपको बहुत एडिटिंग लगेगी, फिर उसके लिए फिर कहाँ से रिसर्च करोगे। मेरे हिसाब से आपको चैनल कौन सा खोलना चाहिए, चाहे आप फेस कैम बना लो या तो ऐसा चैनल खोलो जिसमें मेहनत कम लगे। अब जैसे मेरा ये वाला चैनल है, इसमें तो मैं चलते चलते, जैसे अभी आया मैं चलते चलते आपसे बात कर ले रहा हूँ, पाँच मिनट में बात करूँगा, पाँच मिनट में एडिटिंग हो जाएगी, cut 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 करके अपलोड कर दूंगा, कट भी नहीं लगता। देखिए गाड़ी गाड़ी गई सामने से, कट भी नहीं लगाऊंगा, बिल्कुल नॉर्मली बात, कभी कभी एक दो कट लग जाते हैं बीच में, वो थोड़ा बहुत फंबल तलफ़्फ़ुज़ का फुस शब्द <laughs> बिगड़ जाता है तो लगता है कट, नहीं तो नहीं लगता, डायरेक्ट वीडियो अपलोड हो जाती है। और अगर मैं मान के चलिए वॉइस ओवर चैनल खोलूंगा तो उसमें मेहनत ज़्यादा लगेगी, या फिर कोई सा और चैनल दूसरे का वीडियो लेके अपने चैनल पे अपलोड, दूसरे का वीडियो लेके फिर दूसरे का, फिर तीसरे का, चौथे का, पांचवे का लेके फिर उसको मर्ज करो, उसमें ऑडियो लगाओ, फिर उसमें उसके लिए फिर इमेज ढूंढो, या तो कई बार इमेज भी ढूंढना पड़ता है, फिर उसमें टेक्स्ट लिखो। सोच रहे हो आप, समझ रहे हो आप कि कितना काम बढ़ रहा है, लेकिन यूट्यूबर्स तो आपको बता दे रहे हैं। देखो भाई, किसी पे भी ना आंख बंद करके विश्वास मत करो। मैं भी जो आपको बता रहा हूँ, देखो वो भी आपके कोई रिश्तेदार नहीं है, मैं भी आपका कोई रिश्तेदार नहीं हूँ, लेकिन मैं ये ज़रूर बोलूँगा कि जो कोई भी यूट्यूबर आपको बता रहा है कि ऐसे चैनल बनाओ, ऐसे ऐसे काम करो, तो बिल्कुल ब्लाइंडली ब्लाइंडली उनको फॉलो मत कर लो और ब्लाइंडली उनकी बात पे विश्वास मत कर लो, क्योंकि सब पैसा कमाने आए हैं और बिल्कुल अंधाधुंध वीडियो दिए पड़े हैं, बिल्कुल होड़ मची है यूट्यूब पे यार आगे निकलने के लिए, पैसा कमाने के लिए। तो आपको ध्यान देना होगा। मैं यही बोलूँगा कि देखिए ऐसा चैनल खोलिए जिस पे मेहनत कम हो, क्योंकि आज 2022 में ऐसा हुआ है ना कि आप कितनी भी मेहनत कर लो, यूट्यूब धकेल ही नहीं रहा भाई चैनल आगे, बिल्कुल चैनल आगे धकेल नहीं रहा है। ऐसे में अगर आप बहुत ज़्यादा मेहनत करोगे और चैनल आगे ही नहीं जाएगा तो कैसे काम चलेगा यार। तो मैं तो बोलूँगा भाई कि ऐसा चैनल खोलिए जिस पर मेहनत कम हो और पैसा भी ज़्यादा हो। ये भी सोच लीजिए, पैसा भी ज़्यादा मिले, मेहनत भी कम। भले देखो आप बोल सकते हो कि यार <laughs> इंटरेस्ट ही नहीं है मेरा <laughs> इस चैनल पे, तो कैसे खोल लूँ मैं ये चैनल। भाई इंटरेस्ट ना कई बार नहीं होता, मेरा भी इंटरेस्ट नहीं था ये चैनल पे, लेकिन मैंने खोला, काम करने लगा, अब इंटरेस्ट आने लगा। पाँच पाँच मिनट में सब कुछ होता है भाई इस चैनल पे। अब मैं ये नहीं बोल रहा कि यही चैनल खोल लो, मतलब आप उस टाइप का चैनल देखिए, समझिए, फेस कैम फेस कैम लाने की कोशिश कीजिए। भले आपके पास Camera है Mobile वाला, जैसा भी सड़ई बना दो यार, सड़ई बना रहे लोग, आप क्यों पीछे हट रहे हो यार? क्या आपको लग रहा है कि पिंपल है चेहरे पे, दांत ऐसे हैं, या फिर जीभ ऐसी बाहर निकली है? क्या चिंता भाई। मैं तो बोल रहा अगर आपके, अब देखो एक पैर पे वो लड़की डांस कर रही है, पता नहीं आप जानते हैं कि नहीं जानते, डांस कर रही ना एक पैर पे, और लोग उसको देख रहे हैं। वो एक और डांसन सनातन वो आगे निकल गया, वो एक डीजे साजिद खान ऐसा अजीब टाइप की उसकी आंख है वो आगे निकल गया, गरीब वही वो आगे निकल गया। आपको लगता है कि यार आप हमारे अंदर ये कमी है, हमारा परिवार सही नहीं है, हमारे घर वाले सही, भाई सबके साथ सिचुएशन और है, समझ रहे हो। हर कोई मुंह में चांदी की चम्मच, सोने की चम्मच लेके पैदा नहीं हुआ है, आप भी वैसे नहीं पैदा हुए हो। निन्यानवे प्रतिशत लोग भिखारी ही पैदा होते हैं <laughs> तो इंडिया में यही हाल है। तो आप भी अगर वैसे ही पैदा हुए तो क्यों चिंता कर रहे हो यार, करो बस काम। ज़्यादा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है और ज़्यादा किससे इन्फ्लुएंस हो जाने की ज़रूरत नहीं है कि यार वो बोला है Copy Paste करो आसानी से कमा लें। भाई आसान नहीं है, इतनी जल्दी आपका चैनल ग्रो नहीं हो जाएगा, बहुत ज़्यादा मेहनत लगेगी भाई। भले उन लोग बोल देते हैं <laughs> आपको वीडियो में कि जी देखिए, और, और, और वो लोग चैनल भी ऐसे खोलते हैं ना जिसपे व्यूज़ ज़्यादा आए रहते हैं, खोल ये देखिए व्यूज़ इतने, दो महीने में इसने चैनल ग्रो किया। और आपको एक बात जान के हैरानी होगी कि जो ऐसे चैनल्स ग्रो हो रहे हैं ना, कई बार मैक्सिमम मैंने देखा हूँ कि वो लोग को बहुत एक्सपीरियंस रहता है, वो लोग मल्टीपल चैनल्स पे काम किए रहते हैं, तब जाके वो चैनल ओपन करते हैं और वो वाला चैनल जल्दी से ग्रो हो जाता है। आप ऐसा बिगनर अगर करोगे नहीं हो पाएगा दोस्त। आई होप कि आपको मेरी बातें समझ में आई होंगी। अच्छे से बैठ के इस वीडियो को दोबारा देखिए, अगर आपको समझ में नहीं आया तो आपको पता चलेगा यार कि वाकई यूट्यूब क्या, यूट्यूब ना बहुत हल्का है, बहुत हल्का है। अगर आप समझने जाएंगे ना, कुछ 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 भी समझने समझने की ज़रूरत नहीं है। यूट्यूब बहुत हल्का है, लेकिन सारे यूट्यूबर्स मिल के ना आपको इतना ज़्यादा, मतलब इतना ज़्यादा घुमा दे रहे हैं ना कि आपको लगता है यार अरे बाप रे, यूट्यूब तो बहुत ज़्यादा टेढ़ी खीर है। यूट्यूब कुछ टेढ़ी खीर नहीं है भाई, बिल्कुल बहुत छोटी मोटी चीज़ है, आप समझोगे तब। मेरी वीडियोस में मैंने आपको बताया हूँ, डिस्क्रिप्शन में एक प्लेलिस्ट की लिंक है, उस प्लेलिस्ट की आप एक एक बार, अगर यूट्यूबर बनना चाहते हो ना, सारी वीडियोस देख लो एक एक बार। मैं ये नहीं बोलता कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करो, मैंने अपनी किसी वीडियो में नहीं बोला हूँ, और वो वीडियो देख लोगे तो मैं बहुत पैसा <laughs> कमा लूँगा, नहीं, वो वीडियो आप देख लोगे ना तो आपको समझ में आएगा कि वाकई में यूट्यूब क्या है। यूट्यूब पे पूरा कचरा फैला के रखे हैं यार क्रिएटर्स। चलिए मिलिए अगली वीडियो में। ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, और जाते जाते मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, मुस्कुराइए मुस्कुराइए, क्योंकि आप रोहित की वीडियो में हैं। यहाँ पे ये गेहूं है कि धान है, आप कमेंट करके बताइएगा। क्या बढ़िया लग रहा है यार, पूरी खेती है यहाँ पे। मेरे हिसाब से धान है क्या, मैं पूछा भी था भूल गया। पूरा देखिए क्या बढ़िया लगा हुआ है ये, मुझको समझ में नहीं आता है ये क्या चीज़ है। बहुत खूबसूरत पक्षी देख रहे हैं कितने सारे उड़ रहे हैं, और यहाँ पे अपना सनसेट हो रहा है। <laughs> डिस्क्रिप्शन में क्लिक करके सारी वीडियोस देखिए। मिलिए अगली वीडियो में। श्री सीताराम।